Hello Dosto, तो आज हम बात करने वाले हैं 1981 में रिलीज हुई horror mystery movie Friday the 13th Part 2 के बारे में। इस मूवी के डायरेक्टर है steve miner और इसमें मुख्य भूमिका में है एमी स्टील, जॉन फ्यूरी इत्यादि। आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और अगर आपको और भी मूवीज़ के बारे में जानना है तो आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर और भी वीडियो देख सकते हैं। तो अब इसकी कहानी पर बात करते हैं। इसकी कहानी पिछली मूवी के 2 महीने बाद की है, जब पिछली मूवी में बची हुई एलिस एक अपार्टमेंट में अकेली रह रही है और पिछली मूवी के हादसों को भुलाने की कोशिश कर रही है। जब एलिस अपनी बिल्ली को खाना देने के लिए रेफ्रिजरेटर खोलती है तो उसमें मिसेस वॉरिस का कटा हुआ सर होता है। तभी पीछे से कोई अनजान हत्यारा आता है और एलिस को मार देता है। अब कहानी 5 साल बाद आगे बढ़ जाती है और वर्तमान समय में आती है, जब उसी शहर में सैंड्रा और जेफ नाम के दो युवा अपने टेड नाम के दोस्त के साथ समर कैंप की तरफ जा रहे हैं, जो कि कैंप क्रिस्टल लेक के पास है। और वह कैंप पॉल चलाता है, जिनका रोल जेफ फ्यूरी ने निभाया है और इसमें उनकी सहायता करती है जिनी, जिनका रोल एमी स्टील ने निभाया है और वह पॉल की प्रेमिका भी है। और उनके साथ स्कॉट, टेरी, मार्क और विकी यह सभी है। अब सभी लोग कैंप साइट पर पहुंचते हैं और रात को कैंप फायर के दौरान पॉल सभी को जेसन वॉरिस की कहानी सुनाता है, जो यह है कि 1957 में जेसन कैंप क्रिस्टल लेक पर डूब गया था। इसके कारण उसकी पागल मां ने 1958 और 1979 में हत्याएं की थी और वह 1979 में ही मारी गई थी। तो लोगों के अनुसार जेसन अभी जिंदा है और वह अपने मां की मृत्यु के कारण बहुत गुस्से में है, इसलिए उसके सामने जो भी आएगा वह उसे मार देगा। तभी टेड, जो कि पॉल का असिस्टेंट है, वह एक नकाब पहनकर आता है और सबको डराता है। फिर रात को सभी एक दूसरे से जान पहचान बढ़ाते हैं और जिनी जब सोने जाती है तो उसे लगता है कि कोई उसे देख रहा है, तो उसे वह पागल आदमी देख रहा होता है कि तभी वह अनजान हत्यारा उस पागल आदमी को मार देता है। फिर सुबह सभी तैरने के लिए जाते हैं तो वह सैंड्रा जेब से कैंप क्रिस्टल लेक पर जाने के लिए कहती है। उसके बाद वह दोनों अनुमति ना होने के बावजूद वहां जाते हैं तो वहां पर वह घूम रहे होते हैं कि जेफ और सैंड्रा को ऑफिसर विंस्लो पकड़ लेते हैं। बाद में पॉल और जिनी आकर उन्हें छुड़ाते हैं। फिर बाद में ऑफिसर विंस्लो जंगल से गुजर रहे होते हैं कि उन्हें एक आदमी चेहरे पर कपड़ा बांधे भागता हुआ नजर आता है। तो ऑफिसर विंस्लो उसका पीछा करते और जंगल में एक झोपड़ी के पास पहुंचते और जब वो झोपड़ी के अंदर जाते तब जेसन उन्हें पीछे से आकर मार देता है। फिर रात में पॉल और जिनी कुछ बच्चों के साथ शहर में मजे करने के लिए जाते, लेकिन सजा के तौर पर जेफ और सैंड्रा को वही छोड़ दिया जाता है और उनके साथ टेरी, स्कॉट, मार्क और विकी भी वही रुकते हैं। अब शहर जाने के बाद जिनी का कहना है कि उसे जेसन पर यकीन है कि वह असलियत में है और वह पागल ना होकर एक छोटे बच्चे जैसा है जो अपनी माँ को ढूंढ रहा है। यह बात सुनकर सभी उस पर हंसते हैं।
वही कैंप साइट पर जब टेरी तालाब से नहाकर लौट रही होती है तब स्कॉट उसके साथ मजाक करता है, पर खुद एक जाल में फंस जाता है। तो उसे छुड़ाने के लिए जब टेरी चाकू लेकर आती है तब तक जेसन ने स्कॉट को मार दिया होता है और वह टेरी को भी मार देता है। वही जेफ और सैंड्रा दूसरे कमरे में जाकर रोमांटिक हो रहे होते हैं कि तभी जेसन वहां पर आकर उन दोनों को मार देता है। वही विकी जब कपड़े बदलने के लिए अपने कमरे में जाती है तो कुछ आवाज सुनाई देने के कारण मार्क घर से बाहर आता है तो वहां पर जेसन उसे मार देता है और जब विकी बाहर आती है तो जेसन उसे भी मार देता है। ऐसे करते हुए जेसन कैंप साइट पर जितने भी लोग थे उन सभी को मार देता है। अब पॉल और जिनी शहर से वापस आते हैं तो देखते हैं कि वहां पर कोई भी नहीं है, तो उन्हें शक होता है और वह आसपास ढूंढते हैं। तो वह एक कमरे में जाते हैं तो वहां पर जेसन पॉल पर हमला कर देता है और उसे बेहोश कर देता है और जेसन अब जिनी के पीछे है। फिर वहां से जिनी भागने की कोशिश करती है, लेकिन उसकी गाड़ी चालू ना होने की वजह से वह जंगल में भाग जाती है। तो जंगल में वह जेसन की झोपड़ी की तरफ पहुंचती है और जब वो अंदर जाकर देखती है तो वहां पर बहुत सी लाशें होती है और मिसेस वॉरिस का कटा हुआ सर भी होता है। तब तक जेसन भी वहां पहुंच जाता है। तो जिनी मिसेस वॉरिस का स्वेटर पहनकर उसकी तरह बात कर जेसन को गुमराह करने की कोशिश करती है, लेकिन वह नाकाम होती है। तभी पॉल भी वहां पहुंच जाता है और जेसन और पॉल में लड़ाई हो जाती है। तभी जिनी मशेटी से जेसन पर हमला करती है और जेसन वहीं पर मारा जाता है। फिर पॉल और जिनी जब वापस लौटते हैं तो उन्हें लगता है कि वह अब सुरक्षित है। तभी पीछे से खिड़की तोड़कर जेसन आ जाता है और जिनी वहीं पर बेहोश हो जाती है। और जब वह सुबह जागती है तब डॉक्टर उसे हॉस्पिटल ले जा रहे होते हैं और पॉल और जेसन दोनों ही गायब है और मूवी समाप्त हो जाती है। अब मेरे Experience की बात करें तो वह अच्छा था, इसकी कहानी अच्छी थी। पिछली मूवी की कहानी से इसकी अच्छी कंटिन्यूएशन की गई है और इस कहानी में भी हत्यारे को लेकर छोटा सा सस्पेंस बनाया गया है, पर इसे हम पहले ही गेस कर लेते हैं। बाकी कहानी सिंपल सी है पर अच्छी है। अब डायरेक्शन की बात करें तो वह अच्छा है और कलाकारों की परफॉर्मेंस भी अच्छे है। तो आखिर में मैं बस इतना ही कहूँगा कि अगर आपने इसकी पहली मूवी देखी है तो आप इसे देख सकते हैं। तो अब इस मूवी के अदर डिटेल्स के बारे में बात करते हैं। इस मूवी का रन टाइम एक घंटा और सत्ताईस मिनट है। इसकी I M D B rating 6.1 out of 10 है और इसका रोटन टोमेटो स्कोर 29% है। इसकी बजट की बात करें तो वह था 1.25 मिलियन डॉलर और इस मूवी ने कमाए थे 21.7 मिलियन डॉलर्स। इसकी पेरेंटल गाइडेंस की बात करें तो इसमें न्यूडिटी दिखाई गई है और वायलेंस की बात करें तो इसमें खून खराबा भी दिखाए गए हैं। इसकी रेटिंग आर रेटेड है तो आप इसे परिवार के साथ नहीं देख सकते। और इसकी लैंग्वेज की बात करें तो यह मूवी इंग्लिश के साथ हिंदी में भी अवेलेबल है। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपने यह मूवी देखी है तो आप अपना Experience कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें और अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो इस वीडियो को लाइक करके अपना प्यार ज़रूर दिखाइए और चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में। Good bye.